तो आज की रेसिपी बहुत ख़ास है। आज हम आपके लिए भंडारे वाले आलू की रेसिपी लेके आए हैं, सब्जी लेके आए हैं मेथी की फूली फूली पूरियों के साथ। इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत औसम होता है। एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पूरी का आटा लगाकर तैयार कर लेते हैं। हमने नॉर्मल गेहूं का आटा लिया, जो घर में हम रोटी बनाते हैं, उसमें हमने थोड़ा सा नमक डाला और 1 चम्मच हमने डाला है रिफाइंड ऑयल। तो अभी मैं डाल रही हूँ इसमें कसूरी मेथी, सूखी हुई मेथी वाली पूरी बना रहे हैं, इस कारण कसूरी मेथी तो बनती ही है। तो सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना हमने, और उसके बाद हमने थोड़ा थोड़ा पानी डालकर नॉर्मल जैसे हम पूरी का आटा लगाते हैं ना, वैसे हमने डो बना लेना है इसका एक सॉफ्ट सा। तो बस ये डो जो है हमारा बनकर कुछ इस प्रकार रेडी है। तो इसको ढककर एक साइड पे करते हैं और आलू बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो आलू बनाने के लिए मैंने यहाँ बड़े 2 चम्मच तेल गर्म किया, उसमें जीरा, 2 तेज़पत्ता, 4 काले मिर्च और 2 लौंग लिए और पिंच ऑफ हींग डाल दी। तो इसमें स्लिट की हुई डालेंगे अभी हम 4 हरी मिर्च। तो ये इनको भी अच्छी तरह से चटका लेते हैं। और इसके साथ ही मैंने डाल दी जहाँ 4 टमाटर लिए थे, छोटे साइज़ के थे, उसको मैंने ग्राइंड कर लिया था, ये डाल दिए। बस मिक्स करके अभी ऐड कर देते हैं इसमें मसाले। मसालों में मैं डाल रही हूँ यहाँ धनिया पाउडर 1 टेबल स्पून, यहाँ मैंने छोटा चम्मच लिया था तो मैंने 2 बार डाला है। जीरा पाउडर डाल दी 1 छोटी चम्मच, रेड चिली पाउडर डाल देंगे, कश्मीरी रेड चिली पाउडर लिया हमने 1 चम्मच, आधी चम्मच डाली हमने हल्दी पाउडर, गर्म मसाला डाला हमने आधी छोटी चम्मच, नमक डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। सारी चीज़ों को तब तक पकाएंगे मसालों को जब तक तेल ना छोड़ दे, कुछ इस प्रकार। अभी हम डालेंगे इसमें अमचूर का पाउडर। अमचूर का पाउडर तो इसकी जान है, शान है, बहुत ही टेस्टी आलू बनकर तैयार होते हैं ये भंडारे वाले। तो अभी हम डालेंगे इसमें आलू। मैंने आलू उबालना नहीं बताया आपको क्योंकि हर किसी को आलू उबालना आता है नॉर्मली, तो बस पानी डालकर उबालना होता है सिंपल इसको। तो बस मैंने उबाली और हाथ से क्रश करके डालने हैं इनको, बिल्कुल भी मैश करके नहीं डालना है, नहीं तो ग्रेवी एकदम से अलग सी बनेगी, मज़ा ही नहीं आएगा उसको खाने का। थोड़े मोटे मोटे आलू रखने हैं। तो बस इस प्रकार कुछ आप देख सकते हैं जैसे मैंने डाले है। और इसको डालकर मसालों के साथ अच्छी तरह से हमने 2 मिनट के लिए भूनना है, ताकि मसालों का फ्लेवर जो है और कलर है जो आलूओं तक चढ़ सके, तभी आलू जो है बड़े अच्छे बनकर तैयार होते हैं। तो बस अभी ये 2 मिनट हो चुके हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे ग्रेवी के हिसाब से पानी। मैं यहाँ 1 गिलास पानी ऐड कर रही हूँ और डालने के बाद इसको पकने देते हैं। तो उसको हमने साइड पे कर लिया, पक चुके थे। इधर हम पूड़ी बनाने के लिए तेल गर्म कर लेते हैं। तो पूड़ी बनाने के लिए हमने कढ़ाई चढ़ा दी गैस पे, मीडियम फ्लेम है गैस की। तो बस तेल डाल देते हैं और गर्म होने के लिए रख लेते हैं और पूड़ियाँ बेलना शुरू कर देते हैं। तो पूड़ियों के लिए आटे ने काफ़ी सारी रेस्ट कर ली है। तो बस थोड़े थोड़े से लोई लेंगे, पेड़ा लेंगे और छोटी छोटी सी पूरियाँ बनाकर रेडी कर लेंगे। आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, मैं कुछ इस प्रकार बनाती हूँ पूड़ियाँ और मैंने बनाकर रेडी कर ली हैं पूरियाँ। तो इधर हमारा तेल गर्म है, मैंने थोड़ा सा आटा डालकर देखा, फटाफट से तैयार कर ऊपर आ गया, इसका मतलब तेल हमारा परफेक्ट गर्म है। तो बस एक एक पूड़ी डालेंगे, हल्का सा प्रेस करेंगे इसको और पूरियाँ फ्राई करके निकाल लेंगे। बहुत ही बढ़िया पूरियाँ बनकर तैयार होती हैं। अगर आप ये टिप फॉलो करोगे ना तो आपकी सारी की सारी पूरियाँ जो है फूली फूली बनेंगी। टिप यहाँ क्या है, जब हमने पूरी बेलना शुरू करनी है, सूखा आटा लगाकर नहीं बेलनी है, तेल लगाकर बेलनी है। अगर सूखा आटा लगाओगे तो तेल बहुत ज़्यादा अब्जॉर्ब करेंगी ये पूरियाँ और ऑयली ऑयली बनकर तैयार होंगी। अगर तेल लगाकर आप इनको बेलोगे तो एक तो फूली फूली और मज़ेदार पूरियाँ बनकर तैयार होगी और काफ़ी देर तक ये फूली की फूली रहेंगी। ये टिप है हमारी ये पूरियाँ बनाने की। तो बस देखिए मैंने जितनी भी पूरियाँ डाली हैं सारी की सारी फूल कर तैयार हुई हैं। आप भी इसी टिप के हिसाब से बनाइएगा, बहुत ही बढ़िया पूरियाँ बनती हैं और इस आलू की सब्ज़ी के साथ तो मज़ा ही आ जाता है इसको खाने का। तो आप ज़रूर इसको घर में ट्राई कीजिएगा। तो बस ये देखिए सारी पूरी हमने बनाकर रेडी कर ली हैं। तो कर लिया हमने इनको गर्मा गर्म आलू की सब्ज़ी के साथ सर्व।
गाइस, अगर आपको रेसिपी अच्छी लगती है चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक शेयर करना। अभी के लिए हम आपको कहते हैं बाय बाय, टेक केयर।